हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मिलते हैं एक न्यू सब्जेक्ट, न्यू और एकदम न्यू। आपने पहले कभी इस सब्जेक्ट को पढ़ा नहीं है लेकिन सुना बहुत है, INCOME TAX. तो INCOME TAX हम पढ़ेंगे आज। हम इस वीडियो में देखेंगे कि INCOME TAX में क्या-क्या चीज़ें हम देखने वाले हैं, क्या-क्या SYLLABUS है, कितने-कितने टॉपिक का आएगा। थोड़ा सा मैं अपने बारे में बता दूं आपको, मेरा नाम anujkumar Singh है और INCOME TAX के अंदर मैं पिछले 10 सालों से काम कर रहा हूं। शिवदास एंड सन्स के आप 10 ईयर अभी आपने रिसेंटली बाय भी किए होंगे, आप सभी को पता भी है, या आप उनके एप्लीकेशन पे जाएंगे तो उनके लिए INCOME TAX के जो du के सॉल्यूशन होते हैं, जैसे आपने पेपर दिया तो उसके सॉल्यूशन मैं ही उसको सॉल्व करके वो इंसर्ट होता है, यानी पूरा जितने भी फॉर्मेट है सारी चीज़ें वो मैंने डिज़ाइन किया हुआ है, सारे जितने मेथड्स वगैरह, तो आप देख सकते हो, आप जाके देख सकते हो। तो एक्सपीरियंस और बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, आप पढ़ेंगे, जान लगा के पढ़ेंगे और ऐसे पढ़ेंगे कि एग्ज़ाम के अंदर कोई क्वेश्चन ऐसा ना हो कि आपको नहीं आता है। तो हम स्टार्ट करेंगे INCOME TAX और सारी चीज़ें लाइव क्लासेस होंगी आपकी। लाइव के साथ आपको रिकॉर्डेड क्लासेस क्या-क्या रहेगा मैं बता देता हूँ। एक तो सबसे पहली बात तो आपको लाइव क्लास मिलने वाली है सर। सर लाइव क्लासेस रहेंगी आपकी, एप्लीकेशन पे रहेंगी, लेकिन मैं ये चीज़ें भी बता दूं यूट्यूब वाले बच्चे कंफ्यूज ना हो। लाइव क्लासेस के बाद सर ये आपको रिकॉर्डेड क्लास भी मिलेगी, जिसे आप अनलिमिटेड व्यू है, इसके अंदर कोई व्यू के रिस्ट्रिक्शन नहीं है। कुछ सीए वाले बच्चे होंगे उनको पता होगा अच्छे से कि लिमिटेड रिस्ट्रिक्शन होता है, अब अनलिमिटेड व्यूज हैं। टाइम आपके एग्जाम तक कोई बाउंडेशन नहीं, एग्जाम तक आपका ये वैलिडिटी रहेगा। सारे चैप्टर हम अच्छे से करेंगे। कोर्स का प्राइस क्या रहेगा, सारी चीज़ें एप्लीकेशन पे दे दी गई है, उसी के अकॉर्डिंग ले सकते हो। और मैं यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, उसे आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। हम SYLLABUS की बात कर लेते हैं। आपने थोड़ा मेरे बारे में जाना और मेरी कोशिश यही रहेगा कि आपका SYLLABUS देखिए, टाइम बहुत कम बचा है आपके पास, क्योंकि डिले एडमिशन की वजह से, डिले एग्जाम की वजह से आपका एग्जाम नवंबर या दिसंबर में होना है। आपके पास अगस्त के 15 डेज है, अगस्त भी मान लो ख़त्म हो गया, अगस्त के सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में एग्जाम है, 2 से 2.5 महीने। तो हो सकता है ये क्लासेस मुझे थोड़ी लंबी लेनी पड़े, तो आपको मेरे साथ सपोर्ट करना होगा और साथ के साथ रेगुलर भी लेना पड़ सकता है।
सारी चीज़ें मैं यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ज्वाइन होइए। और ये वो सब्जेक्ट है जिसको अकाउंट से मोहब्बत प्यार है या अच्छा लगता है या नहीं लगता उससे मतलब नहीं है, ये आपके रियल लाइफ में काम आएगा, आप खुद के ऊपर अप्लाई करोगे, टैक्स प्लानिंग कैसे होगा आपका, ये सारी चीज़ें। तो सर INCOME TAX की मैं बात करूँ ना, तो यहाँ पे दो टैक्स है, मैं थोड़ा सा क्लियर भी कर दूं आपको कि सर INCOME TAX में क्या है नहीं है। तो INCOME TAX के अंदर दो टैक्स होते हैं, एक होता है हमारा डायरेक्ट टैक्स, अभी मैं पढ़ा नहीं रहा, मैं बस सिंपली एक चीज बता रहा, पॉइंट बता रहा हूं। इनडायरेक्ट काफी बच्चों के माइंड में डाउट होता है इनडायरेक्ट टैक्स। सर दो टैक्स है हमारे, एक डायरेक्ट टैक्स है और एक इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है ना। तो हमारे SYLLABUS में इनडायरेक्ट टैक्स जो है, जिसे हम जीएसटी के नाम से जानते हैं, वो फिलहाल हम बिल्कुल भी नहीं पढ़ने वाले, हमारे SYLLABUS का पार्ट ही नहीं है। तो सर हम क्या पढ़ेंगे? हम पढ़ेंगे डायरेक्ट टैक्स, जिसको डायरेक्ट टैक्स का ही एक दूसरा नाम है INCOME TAX. हम क्या-क्या पढ़ेंगे, हम चलिए SYLLABUS को देख लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग बैच कब स्टार्ट होगा नहीं होगा, सारी जानकारी यूट्यूब के अंदर और एप्लीकेशन के भी वहां पे आपको मिल जाएगा थंबनेल के अंदर। जल्दी स्टार्ट करिएगा, डिले मत करिएगा आप सभी। इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, बहुत मजा आने वाला है। मेरी कोशिश रहेगी कि मैं मॉर्निंग की क्लासेस लूं, टाइमिंग की अगर बात करें, और मॉर्निंग सेवन ओ क्लॉक कोई भी काम नहीं होता आप लोगों का, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं और एंजॉय करके आराम से पढ़ेंगे हम बहुत इजीली तरीके से। बहुत सारी चीज़ें चार्ट वगैरह आप लोगों के लिए मैंने बनाया हुआ है, चार्ट से पढ़ेंगे, प्लस नोट्स भी दिए जाएंगे, बुक कौन सा लेना है वो सारी चीज़ें। नॉर्मली हम बुक जो लेंगे इसके अंदर प्रिफेयर, कुछ बच्चे पूछ सकते हैं, तो बुक्स जो होता है वो होता है गिरीश आहूजा, गिरीश आहूजा, डॉक्टर गिरीश आहूजा। आप जाएंगे ना तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर सबसे फेमस आपके रेगुलर कॉलेज हो, नॉन कॉलेज हो, BCom ऑनर्स हो, program हो, दो बुक प्रेफर की जाती है, जिसमें से नंबर वन पे गिरीश आहूजा रहता है, नंबर टू पे वी के सिंघानिया रहता है। वैसे भी मैं बुक को बहुत कम यूज़ करने वाला हूं, क्योंकि मैं अपने कॉन्सेप्ट, अपने नोट्स, अपने थ्योरी सारी चीज़ें डिस्प्ले करूंगा आपको, क्लासेस सारे रिकॉर्डेड मिलेगी। प्लस एक बहुत अच्छी चीज़ है कि जो मैं क्लास के अंदर पढ़ाऊंगा उसका पीडीएफ मिल जाएगा, ताकि नोट आप बाद में करो तसल्ली से, ठीक है ना। चलिए सर SYLLABUS की बात कर लेते हैं। ये रहा हमारा एक छोटा सा नन्ना मुन्ना सा SYLLABUS, और इस SYLLABUS की हम बात करते हैं कि क्या-क्या रहने वाला है। सर SYLLABUS में बेसिक कॉन्सेप्ट हर जगह होता है। बेसिक कॉन्सेप्ट में हम देखेंगे assessment year and previous year क्या होता है एंड ऑल पर्सन वगैरह क्या होता है। ये आपके तीन से पांच नंबर का आएगा। इसके अंदर टाइम की बात करें तो ये वन टू टू डेज में खत्म हो जाता है।
इसके बाद रेजिडेंशियल स्टेटस एक चैप्टर है कि कौन पर्सन रेजिडेंट इंडिया का है, टैक्स देगा या नहीं देगा, वो चीज़ें देखेंगे हम। तो रेजिडेंशियल स्टेटस हमारा ये 10 से 15 नंबर का आता है। Chapter number three salary most most important है, ये आपका आएगा 15 मार्क्स का, और आएगा क्या, आएगा ही आएगा, कोई रोक ही नहीं सकता इसको, ठीक है। हाउस प्रॉपर्टी भी, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी भी आएगा, 10 टू 15 मार्क्स का आपका ये रहता है वेटेज। 10 टू 15 मार्क्स मैं इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि आपको आइडिया हो जाए, कई बार 10 का होता है, कई बार 12 का होता है, कई बार 15 का भी पूछ लिया जाता है। सर पीजीबीपी ये भी अलग चैप्टर है, 10 मार्क्स का है। बीकॉम program के अंदर तो ये 10 मार्क्स और ऑनर्स में 15 मार्क्स का क्वेश्चन बनता है इसमें से, ठीक है। सर कैपिटल गेन पढ़ेंगे, सर किसी मकान को बेचने पे कैसे टैक्स लगाया जाता है वो पढ़ेंगे, हाउस प्रॉपर्टी में किराया पे कैसे टैक्स लगाना है वो, पीजीबीपी यानी business profit gain business and profession यानी किसी बिजनेस से पैसे कमाए जाएं तो उसको कैसे किया जाए। अदर सोर्स में ब्याज वगैरह से पैसे आता है तो उसका क्या ट्रीटमेंट है वो देखेंगे। क्लबिंग ऑफ इनकम, पेरेंट्स के इनकम में बच्चे का इनकम जोड़ दिया जाता है। Setup and carry forward deduction बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर आपके रियल लाइफ के लिए है ये। आप फर्दर जाके बैंकिंग में काम करेंगे, फर्दर जाके कहीं भी प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं तो इंश्योरेंस का सेक्टर में जॉब करते हैं तो बहुत मेजर रोल प्ले करता है। 80C से लेके 80U तक के सारे डिडक्शन हम पढ़ेंगे इसमें। इसके बाद इन सभी का असेसमेंट, तो जितना अभी तक हमने पढ़ा है उन सभी को मिला के कुछ क्वेश्चंस बना दिए जाते हैं जिसको बोला जाता है assessment of various other entity, individual हो गया, फर्म हो गया, एलएलपी हो गया, कंपनी, कॉर्पोरेट सोसाइटी हो गया, ये सारी चीजें तो ये भी पढ़ेंगे। ये 15 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा। एग्रीकल्चर इनकम और साथ के साथ INCOME TAX रिटर्न, मजे की बात है, हम यहाँ पे लाइव रिटर्न कैसे फिल किया जाता है मैं फिल करके दिखाऊंगा यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेशन जो आपको विजुअल होगा। तो प्यारे बच्चों इसमें यही जानकारी देना था आपको, किस डेट से स्टार्ट होना है, कब स्टार्ट होना है, सारी जानकारी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, पढ़िए और मन लगा के पढ़िए। बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, मैं अपनी पूरी जान लगा के आपको पढ़ाऊंगा, सारी चीज़ें कोशिश करूंगा कि आपको समझाया जाए, सारी चीज़ें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया जाए। आपको भी मेरे साथ उसी हिसाब से मैं ये चाहूँगा, अगर आप दस, अगर आप 80% अगर अपना एफर्ट लगाओगे तो मैं 120% एफर्ट लगाऊंगा आपके साथ मिलके। तो चलिए बस इस वीडियो में इतना ही बताना था मुझे। हम जब चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो बहुत मज़ा आने वाला है INCOME TAX के अंदर, तो स्टार्ट करेंगे। Thank you so much video को सुनने के लिए, और स्टडी करते रहिए, ध्यान रखिए, अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, तंदुरुस्त रहिए। Thank you so much.